Hello everyone, welcome you all. सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा, सभी का Procapital Academy में स्वागत भी करना चाहूँगा। Procapital Academy के इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों के साथ ऑप्शन ट्रेडिंग से जुड़े हुए महत्वपूर्ण टॉपिक्स के ऊपर चर्चा का सिलसिला बना रहता है। इसी सीरीज में आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा। देखिए, मैंने अपने पिछले वीडियो में ये कम्युनिकेट किया था कि ऑप्शंस ट्रेडिंग के अंदर ज़्यादा बेहतर है कि आप नेकेड ट्रेडिंग ना करें, क्योंकि अगर आप नेकेड ट्रेडिंग करते हैं, वन साइडेड ट्रेड बनाते हैं, तो ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर सर्वाइव कर पाना, जिंदा खड़े रह पाना बहुत मुश्किल होता है। तो मैंने आपको ये सलाह दी थी कि अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो ज़्यादा बेहतर है आप हेजिंग के साथ काम करें, अपने ट्रेड्स को पूरी तरह से कवर करके काम करें। उसी बात को मैं आज आगे बढ़ाते हुए कुछ और बातें आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। जब बात करते हैं ऑप्शंस के अंदर हेजिंग की, जब बात करते हैं ऑप्शंस के अंदर कवर करके ट्रेडिंग करने की, तो उसकी बहुत सारी STRATEGIES हैं और बहुत सारे तरीकों से आप हेज कर सकते हैं, कवर करके ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन सबसे बेसिक तरीका हेज करने का या ट्रेड को कवर करने का ये होता है कि आप Spread बना करके काम करें। देखिए, अगर आप बाजार के अंदर अनुभवी हैं, आप पिछले कई वर्षों से ऑप्शंस के अंदर काम कर रहे हैं, तो Spread बनाने में आपको अच्छी तरह से सब कुछ पता है, आपको कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, आप काबिल हैं। तो अनुभवी लोगों के लिए ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उनको तो सब कुछ आता ही है, सब कुछ पता है। ये वीडियो बिगनर्स के लिए, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि बिगनर्स के लिए Spread बनाना थोड़ा सा ट्रिकी होता है और अक्सर बिगनर्स कंफ्यूज हो जाते हैं Spread बनाने में। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं Spread बनाने के ऊपर ही चर्चा करना चाहूँगा कि आप बुल Spread, BEAR Spread कैसे बना सकते हैं, आप कॉल के माध्यम से या पुट के माध्यम से Spread कैसे बना सकते हैं। Spread बनाने की मैं एक ऐसी Trick आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप उसे याद रखेंगे तो कभी भी आपको Spread बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए अपनी बातचीत को कंटिन्यू करता हूँ। मैंने अपना स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर कर लिया है और आज आप लोगों के साथ बातचीत हो रही है Spread ट्रेडिंग के ऊपर। देखिए, जैसे मैंने अपने वीडियो की शुरुआत में ये बात बोली कि ये वीडियो अनुभवी लोगों के लिए नहीं है, ये वीडियो बिगनर्स के लिए, तो ये बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि Spread का मतलब क्या है। अगर आप ऑप्शंस के अंदर ट्रेडिंग करते हैं तो आप कैसे करते हैं, या तो आप कोई कॉल बाई कर लेते हैं, किसी स्ट्राइक के ऊपर कॉल सेल कर देते हैं, कोई पुट बाई कर लेते हैं, किसी स्ट्राइक के ऊपर आप पुट सेल कर देते हैं। Spread के अंदर हम कोई एक ट्रेड ना लेकर के हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं। जैसे कि आपने किसी स्ट्राइक के ऊपर कॉल बाई करी तो हम क्या करेंगे, हम किसी दूसरी स्ट्राइक के ऊपर कॉल सेल करके एक कॉम्बिनेशन बना देंगे। इसी तरह से अगर आप पुट के अंदर काम कर रहे हैं तो किसी स्ट्राइक के ऊपर आपने पुट बाई करी तो हम एक अनदर स्ट्राइक के ऊपर पुट सेल करके एक कॉम्बिनेशन बना देंगे। ठीक है जी। जब आप इस तरह से काम करते हैं कि एक स्ट्राइक के ऊपर आप बाई कर रहे हैं, एक अनदर स्ट्राइक के ऊपर आप सेल कर रहे हैं, तो इस तरह से ऑप्शंस ट्रेडिंग को हम Spread ट्रेडिंग के तौर पर बोलते हैं। देखिए, ऑप्शंस के अंदर Spread बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन जैसे कि आज एक शुरुआती डिस्कशन हो रहा है तो मैंने आपको एक बेसिक तरीका बताया कि ऑप्शंस ट्रेडिंग के अंदर आप Spread बना करके कैसे काम कर सकते हैं। तो ये तो एक Spread का बेसिक मीनिंग मैंने बताने की कोशिश करी।
अभी बहुत सारी चर्चा होना बाकी, तो वीडियो के अंदर बने रहिए। देखिए, अब मैं ये एक छोटा सा कंपैरिजन भी करना चाहूँगा जो कि बिगनर्स के मन में अक्सर आता है कि भाई नेकेड ट्रेडिंग को अगर Spread ट्रेडिंग से कंपेयर किया जाए, तुलना की जाए तो क्या फ़र्क होता है। नेकेड ट्रेडिंग का मतलब तो आपको पता ही है, आप वन साइड ट्रेड करते हैं, आप या तो कॉल बाई कर लेते हैं या आप सिर्फ कॉल सेल कर देते हैं, या आप पुट बाई कर लेते हैं या पुट सेल कर देते हैं। Spread में हम कॉम्बिनेशन बना करके काम कर रहे हैं, हम बाई और सेल का कॉम्बिनेशन बना करके ट्रेड कर रहे हैं। तो नेकेड ट्रेडिंग और Spread ट्रेडिंग का मतलब तो आपको पता है। देखिए, जब नेकेड ट्रेडिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर रिस्क ज़्यादा होता है। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको दिखाया भी था कि नेकेड ट्रेडिंग के अंदर जिंदा खड़े रह पाना मुश्किल होता है। अगर इंडेक्स के अंदर वोलेटिलिटी होती है, जो कि होती है डेली बेसिस के ऊपर आप देखते हैं, तो ज़रा सा मूवमेंट इंडेक्स के अंदर होता है तो प्रीमियम के अंदर बड़ा मूवमेंट हम लोगों को देखने को मिलता है जनरली। तो उसके चलते आपके स्टॉप लॉसेस जो हैं वो जल्दी हिट हो जाते हैं। इसी वजह से ज़्यादातर लोग ऑप्शंस के अंदर लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। आपको पता है कि 90% से 95%, 96% ट्रेडर्स जो हैं वो हमेशा लूज ही करते हैं, क्योंकि ज़रा सा प्रीमियम वॉलेटाइल हुआ, स्टॉप लॉसेस हिट हो गए, बाहर आ गए, लॉस हो गया। Spread के माध्यम से रिस्क मैनेजमेंट ज़्यादा बेटर होता है, बात समझ रहे हैं, क्योंकि आप कॉम्बिनेशन बना करके काम कर रहे हैं। एक तरफ आपने बाई किया हुआ है तो एक तरफ आपने सेल भी किया है, एक तरफ अगर आपको लॉस हो रहा है तो दूसरी तरफ कुछ पैसे आ भी रहे हैं, तो उसका जो नेट इफेक्ट है वो रिलेटिवली लेस वॉलेटाइल है। तो आप मार्केट के अंदर अपने ट्रेड के अंदर ज़्यादा सर्वाइव कर पा रहे हैं। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा भी है कि नेकेड ट्रेडिंग के अंदर आपका स्टॉप लॉस जल्दी जल्दी हिट हो रहा है, आप ट्रेड से बाहर आ रहे हैं। हालांकि Spread ट्रेडिंग में आप अपने ट्रेड के अंदर सर्वाइव लंबे समय तक कर पा रहे हैं। देखिए, यहाँ पर एक और बात है जो कि पिछले वीडियो में भी कुछ लोगों ने कमेंट्स में लिखी थी कि नेकेड ट्रेडिंग में बड़ा प्रॉफिट होने की संभावना रहती है। मैं इस बात को डिनाई नहीं कर रहा हूँ, नेकेड ट्रेडिंग के अंदर बड़ा प्रॉफिट होता है और अगर हम Spread बना करके काम करते हैं तो प्रॉफिट होने की संभावना जो है वो छोटी रहती है। देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा भी है कि Spread के अंदर स्मॉल प्रॉफिट और स्मॉल लॉस। अब देखिए, ये तो आपको तय करना है, इस बात में कोई, कोई मैं इसका बचाव करने की कोशिश नहीं करूंगा। मैं ये नहीं बोलूंगा कि Spread के अंदर आप काम करिएगा तो बड़ा मोटा मुनाफा हो जाएगा। भाई, आप कोई भी व्यापार करते हैं तो व्यापार के अंदर आप अपना रास्ता चुनते हैं, आप अपनी रणनीति तय करते हैं, आप अपनी स्ट्रेटजी तय करते हैं। तो आपको तय करना है कि आपको नेकेड प्ले करके कोई बड़ा मुनाफा कमाने की कोशिश करना है या Spread ट्रेडिंग करके आपको छोटा मुनाफा और छोटे लॉस का गेम खेलना है।
ये बात तो है, मैं यहाँ पर इसको डिफेंड करने की कोशिश नहीं करूंगा, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर बोलना चाहूँगा कि नेकेड ट्रेडिंग के अंदर बड़ा मुनाफा तो होने की गुंजाइश रहती है, लेकिन वहाँ पर द एंड होने की भी गुंजाइश बहुत ज़्यादा रहती है। आपने देखा ही है, जब अपने ट्रेडिंग अकाउंट में लॉगिन करते हैं तो एक पॉपअप आता है, उस पॉपअप में आपको ये बताया जाता है कि भैया 90% ट्रेडर्स जो हैं वो हमेशा लूज ही करते हैं। क्यों लूज करते हैं? क्योंकि वो बड़ा मुनाफा कमाने की कोशिश कर रहे हैं। Spread के अंदर आप छोटे मुनाफे और छोटे लॉस का गेम खेल रहे हैं तो आप लंबे समय तक सर्वाइवल की गुंजाइश रखते हैं। जब लंबे समय तक सर्वाइव कर पाते हैं तो जाहिर सी बात है कि आप ज़्यादा बेहतर ट्रेड भी ले पाते हैं और कहीं ना कहीं आपकी एक्यूरेसी इंप्रूव होती है और आप लॉन्ग रन में पैसा भी बना पाते हैं। तो ये एक बेसिक सा फ़र्क था नेकेड ट्रेडिंग और Spread ट्रेडिंग के बीच में। आप तय करिए कि आपको बड़े मुनाफे और बड़े लॉस का गेम खेलना है या छोटे मुनाफे और छोटे लॉस का गेम खेलना है। चलिए अब Spread के ऊपर अपनी चर्चा को थोड़ा सा आगे लेकर के चलते हैं। हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि Spread कितनी तरह के होते हैं। देखिए, अगर मैं बहुत ही बेसिक लेवल के ऊपर जा करके एक बिगनर लेवल के बच्चे को समझाने की कोशिश करूं तो मैं एक बिगनर लेवल के बच्चे को ये बोलूँगा कि भाई Spread को दो तरह से बनाया जा सकता है, बुल Spread या BEAR Spread. Spread का मतलब तो आप जानते ही हैं, Spread के अंदर हम कॉम्बिनेशन बना करके काम करते हैं, एक स्ट्राइक बाई करते हैं तो एक स्ट्राइक सेल करते हैं। जब Spread बनाते हैं तो दो तरह से Spread बनाए जा सकते हैं, आ, बुल Spread और BEAR Spread. देखिए, कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन है कि अगर उन्हें बुल Spread बनाना है तो सिर्फ कॉल की मदद से ही बुल Spread बनाया जा सकता है, या अगर उन्हें BEAR Spread बनाना है तो पुट की मदद से BEAR Spread बनाया जा सकता है। ये बच्चों को ये कंफ्यूजन इस वजह से होता है क्योंकि उन्हें ये पता है कि भाई तेज़ी खेलना है तो कॉल बाई करके तेज़ी खेलेंगे, और अगर मंदी खेलना है तो पुट बाई करके मंदी खेलेंगे। इसी वजह से उनको शायद ये गलतफहमी होती है कि बुल Spread कॉल की मदद से बनाए जाते हैं और BEAR Spread पुट की मदद से बनाए जाते हैं। ये बात जो है ये पूरी तरह से सही नहीं है, गलत है। आप बुल Spread और BEAR Spread दोनों कॉल या पुट की मदद से बना सकते हैं, यानी कि आप कॉल या पुट दोनों की मदद से बुल Spread बना सकते हैं, कॉल या पुट दोनों की मदद से आप BEAR Spread बना सकते हैं। जैसे कि मैंने लिखा भी है कि आप कॉल की मदद से बुल कॉल Spread बना सकते हैं, कॉल की मदद से आप बियर कॉल Spread भी बना सकते हैं, पुट की मदद से आप बुल PUT Spread भी बना सकते हैं, पुट की मदद से आप BEAR PUT Spread भी बना सकते हैं। देखिए, यहाँ पर ये जो दो शब्द आ रहे हैं बुल और बियर, इसका मतलब क्या है, इसका रेफरेंस क्या है, ये आपको समझने की जरूरत है। जब बुल की बात कर रहे हैं तो एक्चुअली में हम डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, हम तेजी की बात कर रहे हैं। बुल Spread यानी कि आप बाजार के अंदर तेजी को प्ले करने के लिए ट्रेड कर रहे हैं। बुल का मतलब बस इतना है।
बुल Spread जैसे कि मैंने पहले बोला कॉल और पुट दोनों की मदद से बनाए जा सकते हैं। अगेन यहाँ पर बियर की बात करें तो बियर का मतलब भी यहाँ डायरेक्शन से, यानी कि डाउनवर्ड डायरेक्शन से आप मंदी को प्ले करना चाहते हैं। आप बाजार के अंदर गिरावट को देख रहे हैं और गिरावट को प्ले करने के लिए आप Spread बना रहे हैं, उसको हम BEAR Spread बोलते हैं। तो बुल और बियर जब हम Spread बना रहे हैं तो इसका कॉल या पुट को लेकर के कोई खास लेना देना नहीं है। हम कॉल और पुट दोनों की मदद से बुल Spread भी बना सकते हैं, कॉल और पुट दोनों की मदद से हम BEAR Spread भी बना सकते हैं। चलिए अपनी बातचीत को थोड़ा सा आगे लेकर के चलता हूँ। अभी जो मैंने बात आपके सामने रखी इसी बात को चार्ट के माध्यम से समझाने की कोशिश करता हूँ। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो निफ्टी 22,600 के आसपास है। अब आपका बाजार को लेकर के क्या ओपिनियन है? आपको लगता है कि बाजार के अंदर गिरावट काफ़ी हो चुकी है और यहाँ से निफ्टी रिवर्स करेगा, निफ्टी शायद वापस 22,700 के आसपास आए या 22,800 के आसपास आए, यानी कि आपका ये ओपिनियन है कि निफ्टी अब 22,600 का लेवल वापस रिक्लेम करेगा और 22,600 के ऊपर बना रहेगा। ऐसी स्थिति में आप बाजार के अंदर बुल PUT Spread बना सकते हैं, बुल CALL Spread बना सकते हैं, यानी कि कॉल के माध्यम से भी इस डायरेक्शन को प्ले कर सकते हैं और पुट के माध्यम से भी इस डायरेक्शन को प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पर बुल का मतलब क्या है? बुल का मतलब है डायरेक्शन। इस डायरेक्शन को हम कॉल की मदद से भी प्ले कर रहे हैं और पुट की मदद से भी प्ले कर रहे हैं। हालांकि बुल CALL Spread और बुल PUT Spread में थोड़ा सा फर्क होता है, वो फर्क थोड़ा सा एडवांस लेवल का है, वो कभी हम आगे एक अनदर वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी मैंने बहुत ही बेसिक मैनर में ये बात आपके सामने रखने की कोशिश करी। बाजार को लेकर के आपका एक डिफरेंट ओपिनियन भी हो सकता है। आपको ऐसा लग सकता है कि ये जो गिरावट अभी थोड़ी देर पहले हुई थी ये गिरावट कंटिन्यू रहेगी, 22,600 से निफ्टी लुढ़क करके 22,500 या 22,400 की तरफ आ सकता है। यानी कि आपको ऐसा लग रहा है कि निफ्टी अब 22,600 के नीचे ही रहेगा। तो ऐसी स्थिति में अगर आप मंदी को प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप बियर CALL Spread बना सकते हैं और आप BEAR PUT Spread बना सकते हैं। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं हम इस ओपिनियन को, यानी कि हम डायरेक्शन को प्ले कर रहे हैं, डायरेक्शन नीचे की तरफ है, हमारा ये ओपिनियन है, हमारा ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि निफ्टी 22,600 के नीचे रहेगा, तो हम कॉल की मदद से BEAR Spread बना रहे हैं, बियर CALL Spread, और आप देख सकते हैं हम पुट की मदद से भी Spread बना रहे हैं, जिसको हम BEAR PUT Spread के तौर पर बोल रहे हैं। तो मैं जो बात एम्फेसाइज करना चाह रहा हूं कि बुल Spread और BEAR Spread जब इस टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है तो यहाँ पर बुल और बियर का मतलब डायरेक्शन से होता है। बुल और बियर का मतलब कॉल या पुट से नहीं होता है। बुल और बियर दोनों ही कॉल की मदद से भी बनाए जा सकते हैं और पुट की मदद से भी बनाए जा सकते हैं। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अभी हम डायरेक्शन की बात कर रहे थे, मैं मान लेता हूं कि आप डायरेक्शन का अनुमान लगा पा रहे हैं, यानी कि आप ये अनुमान लगा पा रहे हैं कि बाजार के अंदर तेजी आ सकती है या बाजार के अंदर गिरावट हो सकती है। सवाल ये उठता है कि आप इस डायरेक्शन को Spread के माध्यम से कैसे ट्रेड करेंगे, यही इस वीडियो का विषय है, how to create bull और BEAR Spread. देखिए, अगर आप अनुभवी हैं तो, तो आपको सब कुछ पता ही है, आप काबिल हैं और ये वीडियो भी आप लोगों के लिए नहीं है। मैं वीडियो की शुरुआत में ही बोल चुका हूँ कि ये वीडियो बिगनर लेवल के बच्चों के लिए। मेरा ऐसा मानना है कि बिगनर लेवल के बहुत सारे बच्चे Spread बनाते समय कंफ्यूज होते हैं और इन्हीं बच्चों के लिए मैं इस वीडियो के अंदर Spread बनाने की एक Trick प्रेजेंट करने जा रहा हूँ। अगर बिगनर लेवल के बच्चे इस Trick को याद रखेंगे, थोड़ा ध्यान देंगे, तो उनको Spread बनाने में कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। मैंने वीडियो के अंदर शुरुआत में Spread को एक्सप्लेन किया था। मैंने आपको बताया था कि Spread तो कई तरह से बनाए जा सकते हैं, लेकिन बहुत ही बेसिक लेवल के ऊपर अगर हम बातचीत करें तो Spread के अंदर जनरली हम दो ट्रेड्स का कॉम्बिनेशन लेते हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ टू ट्रेड्स। ठीक है जी। अब इन दो ट्रेड्स को समझने की कोशिश करते हैं। दो ट्रेड्स के अंदर एक तो हमारा मेन ट्रेड होता है, जी हाँ, मेन ट्रेड जिससे हम डायरेक्शन को प्ले कर रहे हैं, एक ऐसा ट्रेड जिससे हम या तो तेजी को प्ले कर रहे हैं या हम गिरावट को प्ले कर रहे हैं। और जो दूसरा ट्रेड होता है ये कवर ट्रेड होता है। कवर ट्रेड यानी कि हेजिंग करने के लिए जो ट्रेड ले रहे हैं। ये जो कवर ट्रेड है ये पहले ट्रेड को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, हेज प्रोवाइड कर रहा है। अब जो Trick है वो मैं हाईलाइट करने जा रहा हूं, बहुत ही ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो मैं यहाँ पर रेड कलर का बॉक्स क्रिएट कर रहा हूँ। रेड कलर के बॉक्स के माध्यम से मैं अपनी Trick को यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ। इस रेड कलर के बॉक्स में जो मैंने लिखा है उसको बहुत ही ध्यान से पढ़िए और समझने की कोशिश भी करिए। मैंने लिखा है कि अगर आप कॉल की मदद से कोई Spread क्रिएट कर रहे हैं तो कॉल में आप जो कवर करने के लिए ट्रेड लेंगे वो आप ऊपर से लेंगे। मैंने लिखा है कॉल में ऊपर से कवर, यानी कि आप जो दूसरा ट्रेड ले रहे हैं जो कि पहले ट्रेड को हेज प्रोवाइड करने के लिए ले रहे हैं, उसको आप कॉल में हमेशा ऊपर से लेंगे। और पुट के अंदर अगर आप कोई Spread बना रहे हैं तो पुट में कवर करने के लिए आप जो दूसरा ट्रेड ले रहे हैं, यानी कि पहले ट्रेड को हेज प्रोवाइड करने के लिए आप जो दूसरा कवर ट्रेड ले रहे हैं, पुट में हमेशा नीचे से कवर करेंगे। देखिए, ये जो मैंने दो बातें लिखी कि कॉल में ऊपर से कवर और पुट में नीचे से कवर, ये बातें दोनों तरह के Spread के ऊपर लागू होती हैं। यानी कि आप बुल डायरेक्शन की Spread को बना रहे हैं, यानी कि आप तेजी की Spread को बना रहे हैं, या आप बियर डायरेक्शन की Spread को बना रहे हैं, यानी कि आप मंदी के Spread को बना रहे हैं। दोनों ही तरह के Spread में आपको बस ये बात याद रखनी है कि कॉल में आप ऊपर से कवर करेंगे और पुट में आप नीचे से कवर करेंगे। देखिए, मैं यहाँ पर बीच में थोड़ा सा रुक करके अपनी Procapital Academy को भी एडवर्टाइज करना चाहूँगा। देखिए, मेरी एकेडमी है जिसका नाम है Procapital Academy, इसकी Website है Procapitalacademy.com। यहाँ पर हमारा स्टॉक मार्केट के अंदर चार महीने का प्रोग्राम चलता है जिसका नाम है सर्टिफाइड PRO TRADER। इस चार महीने के प्रोग्राम में दो मॉड्यूल्स हैं, दो महीने की टेक्निकल एनालिसिस का मॉड्यूल है और दो महीने में OPTIONS TRADING का मॉड्यूल है। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चार महीने का प्रोग्राम है इसके अंदर जो क्लासेस होती हैं वो जूम के ऊपर लाइव डिलीवर की जाती हैं।
आपको ये सुनकर के ताज्जुब होगा कि इस चार महीने की बढ़िया शानदार ट्रेनिंग के लिए Procapital आपसे कुछ भी चार्ज नहीं करता है, यानी कि फ़ी बिल्कुल एकदम ज़ीरो है। लेकिन इसके लिए एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो सभी कैंडिडेट जो कि Procapital की लिंक के माध्यम से Demat Account ओपन करते हैं वो ही इस एडमिशन के लिए एलिजिबल होते हैं। अब आपको तय करना है कि आपको ये प्रोग्राम फ्री लगता है या नहीं लगता है, ये सब कुछ आप तय करेंगे। मैं आपको वेलकम करूंगा कि आप Procapital की लिंक के माध्यम से Demat Account ओपन करें और इस फ्री प्रोग्राम के लिए एनरोल करें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अब उदाहरणों के माध्यम से Spread को क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो मैं इस Trick को रेड कलर के बॉक्स के माध्यम से हाईलाइट कर देता हूं। अभी हमने इस Trick को समझने की कोशिश करी थी, अब इसी Trick का इस्तेमाल करते हुए हम Spread को क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। हमारी Trick है कॉल में ऊपर से कवर करना है और पुट में नीचे से कवर करना है। सबसे पहले हम बुल डायरेक्शन के Spread बनाते हैं। बुल डायरेक्शन यानी कि आप बाजार के अंदर तेजी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बुल डायरेक्शन की Spread हम कॉल के माध्यम से भी बना सकते हैं, पुट के माध्यम से भी बना सकते हैं। तो पहले हम कॉल के माध्यम से बुल डायरेक्शन के Spread बनाते हैं। अब जरा याद करने की कोशिश करिएगा कि अगर आप बाजार को लेकर के बुलिश हैं, आप बुलिश डायरेक्शन देख रहे हैं, तो कॉल के अंदर आप क्या करेंगे? अगर आप बाजार के अंदर तेजी देख रहे हैं तो कॉल के अंदर आपका मेन ट्रेड क्या होगा? जाहिर सी बात है आप कॉल को बाई करना चाहेंगे। अब यहाँ पर बहुत सारी स्ट्राइक्स मैंने लिखी हुई हैं। अभी निफ्टी मान लेते हैं 22,600 के आसपास है और यहाँ से आप तेजी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप कौन सी कॉल बाई करेंगे? भाई आप इन द मनी कॉल भी बाई कर सकते हैं, आप एट द मनी कॉल भी बाई कर सकते हैं, आप ओ टी एम कॉल भी बाई कर सकते हैं। अब आपको कौन सी कॉल बाई करनी है ये चर्चा का एक बहुत बड़ा विषय हो सकता है कि इन द मनी बाई करें, आउट द मनी बाई करें, एट द मनी बाई करें। अभी चर्चा को सरल बनाने के लिए हम ये मान लेते हैं कि आप at the money call buy कर रहे हैं, तो आप 22,600 की कॉल बाई कर लेते हैं। ठीक है जी, आप बुलिश हैं, 22,600 की कॉल आपने बाई कर ली। अब आपको कवर करने के लिए, हेज प्रोवाइड करने के लिए एक अनदर ट्रेड लेना है। बाई तो कर लिया, अब आपको सेल साइड का ट्रेड लेना है। ठीक है जी, तो वो हम कॉल में कैसे करेंगे याद करिएगा, हमारी Trick क्या है, कॉल में ऊपर से कवर। तो अब हम 22,600 के ऊपर की एक स्ट्राइक चुनेंगे और उसको सेल करेंगे। ये स्ट्राइक 22,700 की भी हो सकती है, 22,800 की भी हो सकती है, या 50-50 पॉइंट वाली जो स्ट्राइक्स होती हैं जैसे कि 22,650 या 22,750 या 22,850, कोई भी स्ट्राइक आप चुन सकते हैं। स्ट्राइक जितनी ऊपर की लेंगे, यानी कि आपका जो मेन ट्रेड है जो कि 22,600 की कॉल बाई करिए, जितना ज्यादा आप गैप रखेंगे रिस्क उतना ज्यादा ही होगा, प्रॉफिट भी उतना ही ज्यादा होगा। अगर आप बीच का गैप कम रखेंगे तो रिस्क भी कम होगा, प्रॉफिट भी कम होगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो हमारा मेन ट्रेड क्या है, हमने मेन ट्रेड लिया है 22,600 की कॉल बाय। अब हम एक अनदर ट्रेड ले रहे हैं, उदाहरण के तौर पर हमने ऊपर की 22,700 की कॉल क्या कर दी, सेल कर दी। ये हमारा Spread क्रिएट हो गया। अभी मैं आगे चल करके एक अनदर वीडियो पोस्ट करूंगा जिसमें हम रिस्क को भी समझेंगे, प्रॉफिट को भी समझेंगे, मार्जिन कितना लग रहा है हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे। बहुत सारी एनालिसिस मैं अगले वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अभी तो हम Spread क्रिएट करने के बेसिक्स को समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये एक Spread हम क्रिएट कर सकते हैं अगर हम बाजार के अंदर बुलिश है। हमने एक कॉल बाई करी और ऊपर की कॉल क्या कर दी, हमने सेल कर दी। इसके बहुत सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। आप 22,700 की कॉल लेकर के 22,800 की कॉल बेच सकते हैं या और ऊपर जाकर के कॉल बेच सकते हैं। जैसे कि मैंने बोला, गैप जितना ज्यादा रिस्क उतना ज्यादा, प्रॉफिट उतना ज्यादा, गैप जितना कम रिस्क उतना कम और प्रॉफिट भी उतना ही कम। तो ये मैंने आपको बुल कॉल Spread का एक उदाहरण दिया, ठीक है जी। आगे चलते हैं हम और अब हम पुट की मदद से बुल Spread बनाने की कोशिश करते हैं। जी हाँ, पुट की मदद से बुल Spread. अब आपसे मुझे थोड़ी एक्सपेक्टेशन है, जो मैं सवाल करने जा रहा हूं, I believe I hope कि आप उसका जवाब दे पाएंगे। अगर आप बाजार को लेकर के बुलिश हैं, अगर आप बाजार के अंदर बुलिश डायरेक्शन देख रहे हैं, तो आप पुट के अंदर क्या करना चाहेंगे? अब बताइए, आप बाजार के अंदर बुलिश हैं तो पुट के अंदर क्या करना चाहेंगे? जाहिर सी बात है इसका उत्तर ये होगा कि अगर बाजार को लेकर के आप बुलिश हैं तो आप किसी पर्टिकुलर स्ट्राइक के ऊपर पुट सेल करना चाहेंगे, ठीक है जी। आपको ये एक ऐसी स्ट्राइक चुनेंगे जिसके बारे में आपका अनुमान ये है कि बाजार इस लेवल से ऊपर ही बना रहेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? अभी जैसे कि इस उदाहरण में हम देखें कि निफ्टी 22,600 के आसपास है, तो आप जब बाजार के अंदर तेजी देख रहे हैं तो आप ये मान करके चल रहे हैं कि निफ्टी 22,500 के ऊपर ही रहेगा। आप ये मान करके चल रहे हैं कि निफ्टी 22,400 के ऊपर ही रहेगा। मान लेते हैं कि आप ये एज्यूम कर रहे हैं कि निफ्टी 22,500 के ऊपर ही रहेगा या 22,600 के ऊपर ही रहेगा। मान लेते हैं आप ये एज्यूम कर रहे हैं कि निफ्टी 22,600 के ऊपर ही रहेगा। ऐसी स्थिति में आप 22,600 की पुट क्या कर देंगे, ये सेल कर देंगे। ये आपका मेन ट्रेड होगा, ठीक है जी। ये मेन ट्रेड आपने 22,600 की पुट सेल कर दी, ये एज्यूम करते हुए कि निफ्टी 22,600 के ऊपर रहेगा।
अब इसको कवर करना है, हमें एक ऐसा ट्रेड लेना है जो कि हमारे मेन ट्रेड को हेज प्रोवाइड करे। तो पुट के अंदर हम क्या करेंगे, Trick देखिएगा, पुट में हम नीचे से कवर करते हैं। अब हमने सेल साइड का तो ट्रेड ले लिया है जो हमारा मेन ट्रेड है। अब हम एक अनदर ट्रेड ले रहे हैं जो कि बाई साइड का होगा, ठीक है जी। हमें एक बाई साइड का ट्रेड लेना, हमें एक पुट बाई करना है। वो कहाँ पर जाकर के हम बाई करेंगे, हम नीचे जाकर के बाई करेंगे, क्योंकि हमारी Trick है पुट में नीचे से कवर करना है। तो 22,600 के नीचे जाकर के मान लेते हैं हम 22,500 की पुट बाई कर लेते हैं, ठीक है जी। इसके कई कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। आप 22,500 की पुट सेल कर सकते हैं, उसके नीचे जाकर के एक अनदर स्ट्राइक के ऊपर आप पुट बाई कर सकते हैं। इस तरह से आप इस Spread को क्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं। बहुत सारे कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, वो कॉम्बिनेशन आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत होगी। बहुत अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं, धन का स्ट्रेटजी बिल्डर है, उसके ऊपर आप स्ट्रेटजी बना करके देख सकते हैं और उसके रिस्क को, उसके प्रॉफिट को आप एनालाइज करने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया, मैं एक अनदर वीडियो पोस्ट करूंगा जिसमें मैं आपको Spread को एनालाइज करना भी प्रेजेंट करूंगा। तो हमने यहाँ पर बुल डायरेक्शन को प्ले किया, कॉल की मदद से हमने बुल Spread बनाया और पुट की मदद से भी हमने यहाँ पर बुल Spread बनाया। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम बेयर डायरेक्शन की स्प्रेड्स को समझने की कोशिश करते हैं। बेयर डायरेक्शन यानी कि आप बाजार के अंदर गिरावट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आप बाजार के अंदर मंदी देख रहे हैं। अब बाजार के अंदर आपकी एक्सपेक्टेशन बेरिश है, तो इस बेरिश एक्सपेक्टेशन में आप कॉल साइड के ऊपर क्या करना चाहेंगे, ये मेरा आपसे सवाल है कि अगर आप बेरिश मार्केट में कॉल को प्ले करेंगे तो आप कॉल साइड के ऊपर क्या ट्रेड लेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग इस बात का जवाब दे पाएंगे। जाहिर सी बात है आप कॉल सेल करेंगे। अभी यहाँ पर इस एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया कि निफ्टी 22,600 के आसपास है। अगर आप निफ्टी को 22,600 के नीचे लुढ़कता हुआ देख रहे हैं तो आप कौन सी कॉल सेल करेंगे? आप 22,600 या 22,600 से ऊपर की कॉल सेल करेंगे। मान लेते हैं अभी इस चर्चा को आसान बनाने के लिए कि आप 22,600 की कॉल सेल कर देते हैं, ठीक है जी, और ये आपका मेन ट्रेड बन जाता है। अब इस मेन ट्रेड को आपको कवर करना है, ठीक है जी। इसको कवर करने के लिए आप एक अनदर ट्रेड लेंगे जो कि बाई साइड का ट्रेड लेंगे। तो हमारी Trick क्या है कि कॉल में हमेशा हम ऊपर से कवर करते हैं। तो 22,600 से ऊपर की कॉल क्या हो सकती है, 22,650 भी हो सकती है, 22,700 भी हो सकती है। तो हम 22,700 की सी क्या कर लेंगे, बाई कर लेंगे। तो ये हमने एक Spread क्रिएट कर लिया। हमने बेरिश डायरेक्शन को प्ले करने के लिए पहले कॉल साइड को, कॉल के एक स्ट्राइक को सेल किया और ऊपर जा करके ऊपर के एक स्ट्राइक को बाई करके हमने Spread क्रिएट कर लिया। मुझे लगता है कि आप मेरी बात समझ पा रहे होंगे।
चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब हम बेयरिश डायरेक्शन के अंदर पुट साइड के Spread बनाने की कोशिश करेंगे। बेयरिश डायरेक्शन यानी कि बाजार को लेकर के आपको गिरावट की उम्मीद है। तो मैं आपसे ये प्रश्न पूछना चाहूंगा कि जब बाजार के अंदर आप बेयरिश हैं तो आप पुट साइड के अंदर क्या ट्रेड लेना चाहेंगे? मुझे लगता है कि सभी लोग इस बात का जवाब दे सकते हैं, दे पाएंगे कि जब बाजार को लेकर के हमें बेयरिश एक एक्सपेक्टेशन होती है तो हम पुट को बाई करके चलते हैं। देखिए यहाँ पर इस उदाहरण के अंदर मैंने आपको बता रखा है कि निफ्टी अभी 22,600 के आसपास है, तो आप बेयरिश हैं, आपको ऐसा लगता है कि निफ्टी 22,600 के लेवल से नीचे लुढ़केगा। चर्चा को आसान बनाने के लिए मैं मान लेता हूं कि आप 22,600 की पुट को बाई कर लेते हैं, 22,600 की पी आपने बाई कर ली, ठीक है जी। ये आपका मेन ट्रेड हो गया। मेन ट्रेड क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि इसके माध्यम से आप डायरेक्शन को प्ले करने की कोशिश करें। अब इसी मेन ट्रेड को आप कवर करने की कोशिश करेंगे। आपने एक स्ट्राइक बाई कर रखी है, अब आप एक स्ट्राइक सेल करेंगे, एक पी की स्ट्राइक आप सेल करेंगे। और पुट साइड के अंदर हमारी Trick है कि पुट में हम नीचे जा करके कवर करते हैं। तो हमने 22,600 की पुट तो बाई करी, इसके नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो 22,550 का लेवल होगा, 22,500 की स्ट्राइक होगी, 22,450 की स्ट्राइक होगी, और नीचे आएंगे तो 22,400 की भी स्ट्राइक मिलेगी। आसान बनाने के लिए मैं मान लेता हूं कि हम 22,500 की पुट को सेल कर देते हैं। तो हमने ये एक Spread बना लिया, 22,600 की पुट बाई करी और नीचे आकर के 22,500 की पुट को हमने सेल कर दिया। तो यहाँ पर मैंने आपको बस ये समझाने की कोशिश करी कि आप कवर कैसे करते हैं। हम कॉल में ऊपर की स्ट्राइक से कवर करते हैं और पुट में नीचे की स्ट्राइक से कवर करते हैं। चाहे आप बुल Spread बना रहे हो चाहे BEAR Spread बना रहे हो, ये Trick हमेशा लागू रहेगी। कॉल के ऊपर, पुट के ऊपर ये Trick आप याद रखिए। आप आसानी से हेज करने के जो ट्रेड हैं, जो कवर करने के ट्रेड हैं, Spread के अंदर आसानी से क्रिएट कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर बहुत सारी चर्चाएं हो सकती हैं। बहुत सारे लोग बोल सकते हैं कि मैं ऊपर और नीचे शब्द का प्रयोग क्यों कर रहा हूँ। मैं सीधे सीधे ये भी बोल सकता हूँ कि आउट द मनी से यानी कि ओटीएम से कवर करते हैं। तो मैं उन लोगों को ये बताना चाहूँगा कि भैया सिर्फ ओटीएम से ही कवर करके Spread नहीं बनाए जाते हैं, है ना, हम इन द मनी के अंदर भी Spread क्रिएट कर सकते हैं। तो मुझे ये बताना ज़्यादा आसान और ज़्यादा सही लगता है कि हम कॉल में ऊपर से कवर करें और पुट में नीचे से कवर करें। इसके अलावा बहुत सारी चर्चाएं हो सकती हैं कि Spread बनाते समय हम किन स्ट्राइक्स का चुनाव करें। तो चर्चाओं का कोई अंत नहीं है। इस छोटे से वीडियो का उद्देश्य ये था कि मैं आपको ये समझा पाऊँ कि Spread कैसे क्रिएट करते हैं। Spread क्रिएट करते समय हमारे जो दो ट्रेड होते हैं, एक मेन ट्रेड और एक कवर ट्रेड, इसको कैसे हम सेट करते हैं। मैंने आपको ये भी बोला कि आगे और भी वीडियो पोस्ट करूंगा, उसमें आपको ये भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा मैं कि Spread का पे ऑफ कैसे होता है, Spread के अंदर रिस्क कैसे तय होता है, Spread के अंदर प्रॉफिट का पोटेंशियल क्या होता है। तो मैं आपको इनकरेज करूंगा कि आगे आने वाले वीडियोस को देखते रहिए। अपनी बातचीत को वाइंड अप करने से पहले एक बार फिर से आपको इनकरेज करूंगा कि आप Procapital Academy को ज्वाइन करिए। हमारी चार महीने का जो Course है, जो क्लासेस हैं, डेफिनेटली वो आपको बहुत पसंद आएंगे। अभी मुझे आज्ञा देगा, इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करना चाहूँगा। सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा।